Hey everyone, welcome back to the new video. My name is Gaurav and you are watching Traders Hub. Risk है तो इश्क है, बहुत सही बात बोली गई है। पहले ट्रेड लगाते हैं आप डायरेक्शन के, ठीक है। तो रिस्क है तो इसका मैं आपको बताता हूँ। आपको देखो मेरी बातों को अब ध्यान से सुनना है, ठीक है। आप मेरी बातें ध्यान से सुन लोगे ना तो आपको किसी के कोर्स वोर्स की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी या फिर किसी से पर्सनल ट्रेनिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर बातों को ध्यान से सुन लो। यहाँ पे अप डायरेक्शन की अपॉर्चुनिटी आ सकती है, तो अप डायरेक्शन की मैं कोशिश करूँगा मार्जिन पे लेने की, ठीक है। तो थोड़ा मार्जिन पे मिल जाए तो आपकी मैं ले लूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो मेरी बातें आप ध्यान से सुनोगे तो आपको ना पैसे खर्च करने की ज़रूरत है, ना लॉस करने की, ना किसी से ट्रेनिंग लेने की, ना कोर्स लेने की, ठीक है। क्योंकि मैं कुछ तुम्हें बताने वाला हूँ। देखो थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल बातें रहती है मेरी, पर लेकिन रियलिटी रहती हैं, ठीक है। मैं तो ऐसी बनाऊँ यार, जिस मुकाम पे हूँ, जो भी हासिल किया है ऐसे ही किया है, तो मैं वही तुम सबको बताऊंगा, ठीक है। फालतू सपने नहीं दिखाऊंगा। लोग तुम्हें बहुत ज़्यादा एजुकेटेड दिखाते हैं, बोलते हैं, ठीक है। ऑल्दो वो बात अलग है कि जितने भी ये ट्रेडर हैं उन सब में से एजुकेटेड मैं ही हूँ सबसे ज़्यादा, पर लेकिन फिर भी मैं बोलता हूँ लोग दसवीं बारहवीं करके या थोड़ा बहुत बी ए एम ए करके सोचते हैं कि हम थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड बातें बोल देंगे तो है ना बहुत बड़ा हो जाएगा। तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखो मेरा शुरू से ये मानना था, मैं बहुत पहले ये समझ चुका था कि ट्रेडिंग का मतलब प्रॉफिट होता है, ना कि दस में से नौ जीतना या आठ जीतना, ठीक है, ऐसा। और रिस्क, ठीक है। देखो अब मैं तुम्हें एक लाख रुपए देता हूँ, ठीक है। मैं तुम्हें बोलूँगा कि भाई देखो आ, इसमें एक लाख में ट्रेड करो, तो क्या है रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से क्या है, डेली का तुम आ, तीन से पाँच परसेंट टारगेट करोगे प्रॉफिट, उतना ही लॉस, ठीक है। मान लो तुमने तीस के तीस दिन प्रॉफिट किया तो at the end of the month डेढ़ लाख रुपए कमाए और आपने विड्रॉ कर लिया अकॉर्डिंग टू द रूल्स, जो रेगुलेशंस, जो रूल्स हैं जो आपको बताते हैं कि प्रॉफिटेबल कैसे होना, यही कहते हैं कि हर महीने अपना प्रॉफिट विड्रॉ करते रहो। तो आपने डेढ़ लाख निकाले, एक लाख से करते गए। तो देखो जो बंदा जो बंदा एकदम कायदे में चलता है ना वो केवल घर चला पाता है, ठीक है। अगर आपको अपना पूरा खानदान चलाने का दम रखना है ना तो थोड़ा सा हट के चलना पड़ता है, रिस्क लेना पड़ता है, ठीक है। डाउन डायरेक्शन की ट्रेड इसलिए मैंने, क्योंकि रेजिस्टेंस लेवल है ऊपर, बाकी देखते हैं क्या होता है, ठीक है। तो घर चलाना है तो risk management, money management follow करो, पूरा खानदान चलाने का दम रखना है ना तो थोड़ा अलग करना पड़ता है। समझ में आ गया? आप इतनी सारी मूवीज़ वेब सीरीज़ देखिए, हर कोई रिस्क ले रहा है। किसी इंसान ने अपनी ज़िंदगी में बहुत मेहनत करके दस करोड़ मान लो कमाए हैं तो दस करोड़ लगा दे रहा है भाई एक ही बारी में, एक ही जगह पे। मतलब रिस्क लेने का इतना जिगरा है किसी के अंदर कि दस करोड़ लगा रहे है कि या तो पैसा डबल होगा या तो फिर नहीं होगा। ऐसे बंदे भी देखे हैं। तो भाई जितने भी बंदे बड़े बने हैं ना वो सारे रिस्क से बने हैं, प्रॉपर रूल में नहीं बने। तो मैं जैसे हमेशा कहता हूँ, पहली बात, जब तक आप जब तक आप सीख रहे हो तब तक आप रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करेंगे, ताकि आपके बड़े या मोटे नुकसान ना हो।
जब तक आप सीख रहे हो आप रिस्क मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट करेंगे, पर जब सीख जाते हो ना तो सौ डॉलर के बैलेंस पे आप दस डॉलर से ट्रेड लेना स्टार्ट करते हो, या फिर आठ या सात से, यही होता है, ठीक है। देखो इस ट्रेड को मैं हार गया, मैंने थाउजेंड डॉलर की लगा दी, एक और थाउजेंड की लगानी पड़ेगी मेरे ख्याल से, क्योंकि थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो देखो मैं तुम्हें दिखाता हूँ ट्रेड। देखो आज का मार्केट क्या है, जिसने आज ट्रेड किया होगा, मेरी वीडियो आज ही पब्लिश हो रही है, आज ही के दिन पब्लिश होगी, आप देखना। आप प्राइस एक्शन नहीं हो रहा काम ज़्यादा, ठीक है। प्रीवियसली देखो वीक ही वीक बन रही है, ऊपर नीचे चीज़ें हो रही, नहीं कर रहा काम। मैं फिर भी प्रॉफिट ला के लीडर बोर्ड पे आपको झूलता हुआ दिखाई दूंगा, ठीक है। दो हज़ार डॉलर यहाँ पे हमने लगा दी, अभी प्रॉफिट और लॉस को आगे देखते हैं और आपको दिखाऊंगा कि मैं आपको बोलना क्या चाहता हूँ, रिस्क क्या चीज़ होती है, कैसे रिस्क मैनेजमेंट होता है, ठीक है। तो जब तक आप सीख रहे हो आप risk management money management follow करते हो, ताकि क्या हो आप कम लॉस करो। पर जब सीख जाते हो ना आप थोड़ा ज़्यादा अमाउंट यूज़ करते हो, क्योंकि ज़्यादा पैसे से ही ज़्यादा बनता है। अगर आपने मान लो तुम सीख गए, ठीक है, तुम्हारे घर वालों ने तुम्हें एक लाख रुपए दे दिए, तुम एक लाख महीना कमा रहे हो, बारह लाख सालाना कमा रहे हो, एक अच्छा मकान बनाने में पाँच साल लग जाएंगे भाई तुम्हें, ठीक है, ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, क्योंकि पचास साठ लाख के मकान बनते हैं आजकल, समझ रहे हो। अब पर अब तुम चाहते हो कि तुम भयंकर, तुम्हें हर साल एक मकान बनाना है, तो तुम्हें इनकम भी तो उस हिसाब की करनी है, ऑलमोस्ट पाँच लाख छः लाख महीना करनी है। एक रिफंड हुआ एक लॉस हुआ मेरे ख्याल से, चलो जो भी है, ठीक है। तो वो सब चीज़ें रहती है। यहाँ से मैंने जो है भाई डाउन के लिए गलत हो गई, पर यहाँ पे मुझे अप की देखो, मुझे यहाँ पे ना, मुझे पता है यहाँ से अप डायरेक्शन की मैं यहाँ पे दस पंद्रह ट्रेड लगा रहा हूँ, ठीक है। बहुत सारी मुझे भी नहीं पता कितनी लगा दी, ठीक है। अब मार्केट जब ऐसे झटके मारता है ना ऊपर को, तो मेरे को भी झटके लगते हैं दिल में, कि क्योंकि तब ना ये देखो ऐसे चला जाता है मोस्टली। पर लेकिन मुझे यहाँ पे श्योरिटी इसलिए थी क्योंकि यहाँ पे एक जोन था, मैंने बनाया तो नहीं है, पर यहाँ पे एक जोन था जो प्रीवियसली कैंडल जो हैमर बनाया ना उसी का जोन है ऊपर वीक लेवल तक, तो वो जोन नीचे उसको पुश करेगा, तो मैंने ऊपर की ले ली सारी। तो देखो रिस्क है तो इसके भाई सीधी सी बात है, रिस्क ले लिया हमने। कितने लोग हैं जो इतना रिस्क ले पाए, बहुत कम लोग हैं। लोग सोचते हैं डेली का पाँच हज़ार बन जाए, तो भाई डेली का पाँच हज़ार कमाना है वो तो बहुत आसान है, ठीक है। पाँच हज़ार कमाओ खुश रहो, पाँच हज़ार कमाओ खुश रहो। पर लेकिन ना तुम जो ट्रेडर्स की लाइफ देखते हो ना, इतने सारे, कोई कोई कुछ कार ले रहा है, कोई बाइक ले रहा है, कोई मतलब जो मर्जी वो ले रहे हैं, जो मर्जी जो देखो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड समथिंग, और लॉस रिकवरी करके ठीक ठाक प्रॉफिट हो गया होगा। पहले चेक करते हैं कितना हुआ है, ठीक है। ये हुआ है फाइव थाउजेंड के आसपास। बस अब ज़िंदगी में और क्या चाहिए। आप सबको देखते हो कोई साला फाइव स्टार में घूम रहा है, कोई ट्रिप मार रहा है, अब वो एक लाख महीने से तो कर नहीं रहे होगा ना ऐसे। मैंने सौ डॉलर इसलिए करे क्योंकि मेरा आज का टारगेट हो गया, अब मैं नॉर्मल ट्रेड्स लूँगा और इनको जीतूंगा, ख़त्म बात। तो एक लाख रुपए महीने से तो ऐसा पॉसिबल नहीं है ना, अपने मनपसंद की चीज़ें करना, घूमना फिरना, कैसे करते हैं? क्योंकि ये लोग रिस्क ज़्यादा लेते हैं, पर लेकिन रिस्क रहता है कैलकुलेटिव रिस्क। अगर मुझे पता है मैं आज दस हज़ार डॉलर गंवाने का दम रखता हूँ, सात लाख रुपए, तो ही मैं ऐसा करूँगा, ठीक है। दस लाख रुपए गंवाने का दम रखता हूँ तो मैं उसमें अंधा रिस्क लूँगा।
ये लौंडे ऐसे ही करते हैं, ठीक है। जो तुम कभी कभी तुम देखते हो काफ़ी बंदे जो रोज ही आ रहे हैं लीडर बोर्ड पे यार, आप कभी कभी तुम देखते हो एक एक लाख डॉलर पे पचास पचास हज़ार डॉलर पे बंदे टॉप में खड़े हैं। तो भाई क्या है कि वो रिस्क लेते हैं, वो उनको पता है कि एक दिन भी किस्मत चल गई तो बहुत पैसा है, पागलों की तरह ट्रेड लगाते हैं वो। तभी तुमने देखा होगा, देखो क्या है ना, ये सारे ना इनसाइडर बातें तुम्हें तब पता चलती जब तुम प्रो बनते। तुम जितने भी बंदे टॉप में आते तुम उनके स्टैटिक्स देखो, ढाई सौ में से डेढ़ सौ विन, कोई कोई आठ आठ सौ ट्रेड वाले भी होते हैं, हज़ार ट्रेड वाले भी होते हैं, आठ सौ में से साढ़े तीन सौ चार सौ विन। ऐसा क्यों? क्योंकि वो अंधी लेवल पर ट्रेड लगाते हैं। दस हज़ार डॉलर अकाउंट में है, पचास पचास सेट किया और लगाए जा रहे हैं ट्रेड। ऐसे अंधे का मतलब ये नहीं कि सट्टा खेल रहे हैं, कुछ पता ही नहीं है, पता है, नॉलेज है, कैंडल स्टिक, साइकोलॉजी, लेवल सब पता है, पर लेकिन अपने जहाँ पे उनको सही लग रहा है ना, यहाँ पे हो सकता है वहाँ पे दाव खेल रहे हैं, बड़ा अमाउंट लगा रहे हैं। तो भाई एक टाइम पे करना पड़ेगा। मैंने बीस हज़ार रुपये से पंद्रह बीस दिन में डेढ़ लाख रुपये बनाए थे। मैं चाहता मैं विड्रॉ करता, मैं हर बीस दिन में डेढ़ लाख कमाता, पर मैं यहाँ नहीं होता फिर जो मैं कर रहा हूँ। मैंने उस डेढ़ लाख को ग्रो करके चार पाँच लाख पहुँचाया, फिर उस पर अंधे ट्रेड मारे हैं। अभी ट्रेडिंग जर्नी लाऊंगा तो बताऊंगा मैंने भाई कितने कितना बड़े रिस्क लिए भाई मैंने, ठीक है। अब यहाँ से अब डायरेक्शन की एक और ट्रेड बनेगी, मार्जिन पे ले लूँगा अब की मैं, ठीक है। अब की एक और है। तो मैंने बहुत ज़्यादा मतलब गूदा दिखाया, क्योंकि एक टाइम पे ऐसा हुआ था कि मेरे ढाई तीन लाख के लगभग लॉसेस थे बाइनरी में और स्टॉक मार्केट में। तो बाइनरी में मैंने लगभग ढाई तीन लाख रुपए कमा भी लिए। तो ढाई तीन लाख रुपए कमाने के बाद ना तुम में से ज़्यादा बंदे जो होंगे वो सोचेंगे कि भाई लॉस रिकवरी हो गई, अब थोड़ा शांत हो जाओ, छोटे अमाउंट से करो। पर मेरे में इतना दम था भाई, लॉस रिकवरी के बाद लॉस रिकवरी हो गया था, फिर भी मैंने मोटी ट्रेड मारी है। और मोटी ट्रेड क्यों मारी है? क्योंकि भाई जब मेरा लॉस हुआ था ना, तो इनके अगर मैं रिकवरी नहीं कर पाता, मैं जी तो रहा था ना, मैं खा रहा था, मैं पी रहा था, चीज़ चल ही रहा था जैसे तैसे, मतलब कोई बात नहीं, लॉस हो गया, चल तो रहा था। तो मैंने यही सोचा भाई अगर मैं रिकवरी नहीं कर पाता तो भी मैं जी रहा था। तो मैंने एक तरीके से सोचो कि रिकवरी नहीं हुई, मारो ट्रेड, तब मैंने ट्रेड मारी। तो आपको थोड़ा ऐसे चीज़ें करनी पड़ती हैं, मतलब दुनिया से हट के भाई चलना ही पड़ता है, सीधी सी बात है। तो हट के चलोगे तो हट के बनोगे, दैट्स इट, ठीक है। बाकी फ्री ग्रुप में फ्री सिग्नल चाहिए, रोज़ प्रॉफिटेबल कैपिटल डबल करना है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लिंक से अकाउंट बना के डिपॉजिट करके मैसेज करना, ठीक है। लीडर बोर्ड पे इलेवंथ पोजीशन पे है, ओके चेक कर लेना। और पेड में आना तो पर्सनली मैसेज करना, सिखा देंगे। Okay that's it, thank you for watching, thank you so much, subscribe, like, share.